मासां गा कुरूंदा गिर नंदा या कुरे हेल्लो दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपके अपनी चैनल मुवी एक्स्प्रेंड में आज हम बात करेंगे मुवी एस दे गोड्स विल जिसे हमारी एक सस्क्राइबर राजुशी दे ने सजिस्ट किया है थैंक यू फर सथिस्टिंग में सच अन एपक मुवी एस दे गोड्स विल एक सूपर नैच्रल हॉरर मुवी है जो की रिलीज हुई थी 2014 में एंड आम डेए पे इसे रेटिंग्स मिली है 6.5 आट ओफ 10 सुरुक करने से पहले मेरे एक छोटी से रिक्वेस्ट कि आप चैनल को जरू सस्क्राइब करें इट्स न्यूज चैनल और आपका एक एक सस्क्राइब ही हमें आगे बढ़ा सकता है वोई तीन करेक्टर पर फोकस्ट हैं जिनका नाम है शुन, इचिका और अमाया शुन अपने जिन्देगी से बहुत ही बोर्ड रहता है क्योंकि इसकी लाइफ में कुछ भी खास नहीं हो रहा होता लेकिन एक दिन जब वो स्कूल जाता है वो एक ऐसी डेटली गेम में फस जाता है जहां से अगर उसे जिन्दा निकलना था तो उसे गेम को जीतना ही पड़ेगा मुवी स्टार्ट होती है जहां पर हम क्लास रूम में शुन को उसके क्लासमेट्स के साथ एक डारोमा डॉल के साथ ट्रैप देखते हैं डारोमा डॉल स्टेंजली जिन्दा था और इन सब को अपने साथ डारोमा गेम कलने पर मजबूर कर देता है इस गेम में डारोमा डॉल सब को अपना पीट दिखाते हुए गाना गाता है और अचानक से पीछे परड़ जाता है पीछे मुरने पर सब को भी नहीं ले डूले स्टेचू बनना रहता है अगर कोई जरा सब हिला तो डॉल उसे मार देगा सब बहुत घबरावे वेते और इसी लेडर से वो लोग गेम नहीं खेल पाते तो वो डारोमा डॉल जो भी हिलता उसको वो मार डालता इससे बचने का बस एक ही रास्ता था कि डॉल के पीछे एक बटन है जिसे इन लोगों को वक्त खतम होने से पहले प्रेस करना पड़ेगा क्लाश में सुन और एक लड़के के अलावा बागे सब की मौत हो चुकी थी ये दोनों मिलकर बटन को प्रेस कर देते हैं और गेम को जीत लेते हैं लेकिन सर्प्राइजिंगली अब उस दूसरी लड़के का सर एकस्प्लोड हो जाता है और उसकी भी मौत हो जाती है यानि कि गेम का बस एक ही इंसान जीत सकता है जो बटन को खुद प्रेस करेगा डारमा गेम खतम हो जाती है और डारमा डोल शुन से कहती है कि बिली आएगी और सब को खा जाएगी शुन को ये समझ नहीं आता फिर क्लास के डोर्स खुल जाती है और शुन बाहर अपने बच्पन की दोस्त इचिका को देखता है इचिका अलग क्लास के स्टूरेंट थी और उसकी क्लास में भी सेम ऐसे चल रहा होता है जिसमें अब उबस अकेली जिन्दा थी अब शुन और इचिका स्कुल से बाहर निकलने की कोशिश करता है लेकिन सारे रस्ते बन थे इसलिए उसकुल के जिम में जाते हैं अब दूसरी गेम भी शुरू हो चुकी थी जिसका नाम है माने की कोकेशी जिम के फ्लोर में से एक बड़ी से बिल्ली बाहर आती है और इस सबको एक एक करके खाने लगती है शुन नोटिस करता है कि बिल्ली उन्हीं को मार रही थी जो उन्हें ने चुहे की ड्रेस पहने हुई थी वो सबको जल्द से ड्रेस उतारने को कहता है बिल्ली अफशान्त हो जाती है लेकिन कुछ दिर बाद बिल्ली फिर से दुबारा इन पर हमला करने लगती है शुन और नीचीका को एक बैल नीचे मिलती है जिने इने बिल्ली के गले में लगी हुई रिंग के अंदर डालना था ऐसा करने पर ये लोग दूसरी गेम भी जीच जाएंगी इनमें इसे एक लड़का जो बास्केट बाल में बहुत से स्किल्ड था वो बिल्ली बिल्ली को अपने हाथों से रोक लेती है शौन और इचिका मिलकर एक प्लान बनाते हैं जिसमें ये लोग बिल्ल को एक बास्केट बॉल में चिवा देते हैं शौन और इचिका अब दो बास्केट बॉल बिल्ली के रिंग में वेखते हैं जिससे बिल्ली कन्शूज हो जाती है शौन बिल को रिंग में औलमुच डाली देता है कि बिल रिंग से टकराकर रिबॉंड हो जाती है तब ही अमया आकर बिल को रिंग में डाल देता है क्योंकि बस इची का शौन और अमया नहीं टास को पूरा किया रहता है बिल्ली उनका ही नाम लेती है as winners दो-तिन students जो अभी भी बचे हुए थे अमया उन्हें मार डालता है अमया का मानना था कि बस ताकतवर लोग को ही जीने का हक है उसे इन गेम में मज़ा आने लगा था अब बिल्ली के मूँ में से एक बेहुस करने वाली गैस बाहर आती है अब हम देखते हैं कि जितने बचे बचे हैं उस बड़ी सी क्यूब में है जोके आसմान में फ्लोट कर रही थी इसमें ना अंदर जाने का कोई रस्ता है और ना ही भाहर आने का क्यूब के अंदर हमया को होश आ जाती है और उस देखता है कि उसके रूम में इचिका नहीं थी रूम में दो अलग स्टुइट्स हैं जो सुन शे कहते हैं कि तीसरी गेम जल्दी शुरूर अने वाली है रूम की डोर खोल जाती है जहां पर हम चार उड़तेवे डॉल्स को अंदर आते देखते हैं और यह सब लोग अपने साथ कोकेशी गेम खिलने को कहते हैं इस गेम में बीच में बैटा हूँ आदमी को चार डॉल्स गाना गातवे घूमेंगे और गाना खतम होने पर उसे गेस करना पड़ेगा कि उसके पीछे कौन सी डॉल है गलत जवाब यानि कि उसकी मौत पक्की शौन चालाकी से ये गेम भी जीच जाता है और इससे होता ये है कि डॉल्स डेस्ट्रोई हो जाती है डॉल्स के डेस्ट्रोई होने पर उनमें से एक चावी बाहर आती है जब शौन रूम से बाहर आता है उसे वहाँ पर इची का मिल जाती है बाकी कुछ लोग भी मिलते हैं और इन सब के सामने एक एंटरंस थी जिसके खोलने के लिए इन्हें साथ चाबियों के जरवत थी सब अपनी चाबियां अंदर डालते हैं और गेम की नेक्स टेवल में आगे बढ़ जाते हैं अंदर पहुंचने पर चौती गेम सुरू हो जाती है जिसका नाम है शिरोकुन इस गेम में एक सफेद भालू इन सब से सवाल पूछता है अगर सब ने सच बताया तो ये गेमों जीच जाएंगे लेकिन अगर किसी एक ने भी जूट कहा तो इने टाइम देगा ताकि ये लोग सक्स को ढूँड कर भालू को सौब दे और फिर भालू उसे मार डालेगा अब भालू के हर सवाल पर जब भी ये लोग जवाब देते तो भालू इन से कहता है कि तुम में से कोई एक जूटा है जल्दे तुम लोग डिसाइड करके उसे मुझे सौब दो वरना मैं तुम सब को मार दूँगा ये लोग आपस में जगड कर दो बच्चों को भालू को मारने के लिए वोट कर देते हैं लेकिन जब तीसे सवाल के जवाब में भी भालू यही कहता है कि तुम में से कोई जूटा है शौन भालू को ही जूटा बताता है तुम ही जूटे हो तुम कुद को सफेद भालू ब पताती हैं, next game का नाम था, kick the can, sticks की मदद से ये लोग lottery करते हैं, जिसमें आमया को सबसे छोटी stick मिलती है, इस game में इन पांचों में से कोई एक devil बनेगा, और बाकी चार उससे चुपेंगे, sunset के पहले इन बाकी चार को demon को हराना है, यानि कि उन्हें can को लात मार कर अपनी sacrifice देनी पड़ीगी, सब लोग आमया से छिपने लगते हैं, लेकिन आमया तीन students को पकट कर बंदी बना लेता है, अब शुनी अकेला बज जाता है, जो की साम होने से पहले एक लोह का आर्मर पहन कर बाहर आता है, ताकि आमया उसके चेहरे को ना देख पाए, गेम के rules के मता अब एक आमया जब तक किसी का चेहरा ना देख ले, उसे बंदी नहीं बना सकता, शुन ने जो आर्मर पहना तो वो बहुत ही भारी रहता है, इसलिए आमया शुन की face को easily reveal कर देता है, लेकिन शुन आमया का हातों में लोहे की जंजीर बांद कर समंदर में चलांग लगा द लेता है, आमया भी इससे building के SK और खीचे चला जाता है, और खुद को बचाने के लिए शुन को उपर खीचने लगता है, लेकिन शुन आर्मर से बाहर निकल जाता है, और building की दूसरी और से उपर चड़ जाता है, आमया देख लेता है, और दोनों कैन के और भागने लगता है, शुन कैन को किक कर देता है, लेकिन यहाँ पर कोई भी explosion नहीं होता, वो दोनों अब भी जिन्दा थे, तब ही डॉल्स वहाँ पर आती है, और इससे कहती हैं कि यह सब बस enjoyment के लिए था, और इस गेम में सब जिन्दा बचेंगे, यहाँ पर कोई नहीं मरेगा, और यह आइसक्रीम की स्टिक पर डेथ लिखा था, यहाँ पर मार्तियोस के डॉल्स के अंदर से एक और इवल डॉल बाहर आती है, और जिसके भी आइसक्रीम की स्टिक पर डेथ लिखा था, उन सब को laser से disintegrate कर देती है, मोवी के final scene में हम शुन और अमया को क्यो क्यों क्यों ऊपर खड़े होते देख पाते हैं, जिसे पूरी दुनिया अब God Children का title दे चुकी थी, आमया बहुत ही खुश था, लेकिन शुन अपने आप से हार चुका था, वो कहता है कि भगवान जैसा कुछ नहीं होता है, और पीचे से डॉल्स उसे ठीक करते हुए कहती हैं, कि भगवान हो जाती है, आगे की स्टोरी हमें As The Gods Will Do में continue होगी, जिसका explanation में तभी करूँगा अगर आप इस वीडियो को धीर सारा प्यार देंगी, अब explanation की बात करें तो ending में हम जिस बुड़े आदमी को God कहकर जान पाते हैं, दरसल इस God का नाम है Kamino Koji Kamino Mora, Kamino Koji बहुत पहले एक इनसा पानवा करता था, जिससे माना नाम के एक God ने जबर्दस्ती पावर देकर उसे भी God बना दिया था, Kamino Koji अब इस दुनिया में इसे उपचुका था, इसलिए वो इक गेम्स कंड़क करता है, ताकि उसकी जगह एक रिप्लेस्मेंट डूंड सके, और उस बंदे को God बना सके रिलीजे स्वे में इन पाँचो गेम का असलि मक्सिद भी यही है, कि आपको God के और लीड करे, मतलब इस पाँच गेम आपको भगवान तक पहुँचाने के लिए एक CD का काम करती है, तो आपको एकस्पेंशन कैसे लगी मुझे कमेंट से में जरूर बताएं, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं सब नया सीख रहा हूँ, तो प्लीज कोपरिट, तब तक के लिए, थेंक यू एंड बाई